सरकार की तमाम कोशिचों के बाद भी तीन तलाक रुकने का नाम नहीं ले रहा है आगरा में दहेज की मांग पूरी नहीं होने पर पती ने तीन तलाक दे कर पतनी को घर से निकाल दिया मामला ट्रांस यमना कॉलोनी का है जहाँ पीडित महिला का आरोप है कि उसकी शादी को अभी छे माही हुए है और दहेज के लिए उसके साथ आए दिन मारपीड की जाती है पीडिता ने पुलिस से नियाय की गुहार लगाई है अब देखना ये होगा कि पुलिस इस मामले में क्या कारिवाई करती है पंजाब केसरी टीवी के लिए आगरा से ब्रिज भूशन की रिपोर्ट